दोस्तों, तो आज हम बात करने वाले हैं my setting button के बारे में। इसे हम किस तरीके से अपने परफॉर्मेंस में यूज करते हैं और इसका क्या यूज होता है। korg के पीए सीरीज के सभी कीबोर्ड में लगभग ये बटन होता ही है और इसके यूज करने का तरीका भी एकदम सेम है। विदाउट फर्दर अडू तो चलिए स्टार्ट करते हैं। my setting button होता क्या है? my setting button वो बटन है, इसे स्टार्टअप सेटिंग भी बोलते हैं, इसका दूसरा नाम my setting को। तो जो आप स्टाइल या जो साउंड आप अपने कीबोर्ड ऑन करने के बाद सबसे पहले अपनी स्क्रीन पे देखना चाहते हो, that is my setting. अगर आप देखोगे korg के सभी पीए सीरीज के कीबोर्ड में जब आप my setting button press करते हो तो आपको बाय डिफॉल्ट पियानो का ही टोन मिलता है, जैसे कि मेरे कीबोर्ड में भी पियानो का ही टोन सेव है। तो ज्यादातर मैं अपने लाइव शोज में पियानो ही यूज करता हूं, सबसे ज्यादा मेरा यूज होने वाला इंस्ट्रूमेंट पियानो है, तो इसलिए मैं my setting में हमेशा पियानो ही रखता हूं। तो अब देखिए, जानते हैं कि इसको हम सेव कैसे कर सकते हैं। ये जो स्टाइल, ये जो टोन है और ये जो स्टाइल है, जैसे कि मेरा स्टैंडर्ड 8 बीट है यहाँ पे स्टाइल। तो फर्स्टली मैं आपको बताता हूं कि हम टोन कैसे सेव कर सकते हैं। टोन कैसे सेव करना आपको, जैसे कि सपोज आपने यहां से कोई भी टोन लिया, परफॉर्मेंस में से मैं कोई भी टोन ले रहा हूं, सपोज फ्लूट का टोन ले रहा हूं मैं, यहां पे मैंने लिया फ्लूट का टोन, एग्जिट बटन दबाया, वापस हम मेन स्क्रीन पे आ गए हैं। फिर से बता देता हूं एक बार, मैं परफॉर्मेंस में गए, लीड फ्लूट सिलेक्ट किया, नीली पट्टी आ जाएगी इस पे, देन एग्जिट, ये चीज। तो यहां पे क्या है कि अब, अब मेरा फ्लूट का टोन आ गया है। फर्स्टली अगर मैं थोड़ा सा बजा के देखूं तो मेरा फ्लूट का टोन आ गया है। तो अब मैं चाहता हूं कि जब मेरा कीबोर्ड स्टार्ट हो तो मुझे फ्लूट का ही टोन मिले, तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, we will hold the my setting button, हम इसे ऐसे प्रेस करके रखेंगे जब तक ये हमारे पास मेन्यू नहीं आ जाता, राइट स्टार्टअप सेटिंग, ये वाला राइट स्टार्टअप सेटिंग। अब ये क्या पूछ रहा है, current performance to my setting. ये बोल रहा है कि आप करंट परफॉर्मेंस जो आपने चूज किया है वो आप my setting में रखना चाहते हो, यस हम रखना चाहते हैं, तो मैंने इसे ओके दबा दिया और यस कर दिया। अब देखते हैं कि जब हम अपना कीबोर्ड ऑफ करके ऑन करते हैं तो सबसे पहले बाय डिफॉल्ट हमें क्या मिलेगा, फ्लूट का टोन। अब मैं अपना कीबोर्ड ऑफ कर रहा हूं और मैं अब इसे दोबारा से ऑन करूंगा।
देखिए दोस्तों, हमारा कीबोर्ड स्टार्ट हो रहा है। अब हम देखेंगे कि इसमें जो बाय डिफॉल्ट जो हमें टोन दिखाएगा my setting पे, दैट विल बी फ्लूट, वो एक फ्लूट होगी। तो अभी हमने देखा है सिर्फ फ्लूट को, यानी कि टोन को सेव करने का तरीका। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे my setting button लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन my setting में मेरे पास है क्या? मेरे पास फ्लूट है। इसका नाम आप यहाँ पे देखोगे, इसका नाम परफॉर्मेंस में P E R F means performance my setting रहेगा। इसका आप नाम चेंज नहीं कर सकते हो। जैसे परफॉर्मेंस में हम अपने अलग अलग नाम बना लेते हैं, फ्लूट, ईपी, मून पैड, तो इसका नाम my setting ही रहेगा, तो इसका नाम चेंज नहीं होता है। अब जैसे कि आप इसी तरीके से आप क्या कर सकते हो, अभी हमने टोन सिलेक्ट कर लिया। फिलहाल मैंने आपको बंद करके इसलिए दिखाया था ताकि आपको एक डेमो दिखा सकूं, लेकिन जब आप ये चीज सिलेक्ट करोगे तब आप स्टाइल और टोन एक साथ ही सेव कर लोगे my setting में। मेरे पास अभी स्टैंडर्ड एट ये स्टाइल है, बहुत सारे कीबोर्ड में यही होता है बाय डिफॉल्ट, बाकी आई एम नॉट श्योर। तो यहाँ पे मैं इस पे जाता हूं, स्टाइल पे प्रेस किया, ये देखिए स्टाइल पे। अब मैं यहां से कोई और सिलेक्ट करता हूं, जैसे कि मैंने बैलेड, मॉडर्न बैलेड सिलेक्ट कर लिया है। अब मैं इसका टेम्पो भी सेट कर सकता हूं, जैसे कि मुझे इसका टेम्पो चाहिए 80। अब मेरे पास दो चीजें सेव होंगी my setting में। फर्स्टली मेरे पास टोन सेव होगी जो हमारे पास फ्लूट की है, एंड देन हमारे पास ये स्टाइल सेव होगा और इसका टेम्पो भी वही रहेगा। तो अब मैं my setting button वैसे ही प्रेस करके रखता हूं। तो अगर मैं इसको ओके दबाता हूं तो ये मेरे पास मॉडर्न बैलेड भी सेट हो गया है और फ्लूट की टोन भी। आप दोबारा से अपना कीबोर्ड बंद करके दोबारा चला सकते हो दिखाने देखने के लिए। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हम अपना my setting button use करते हैं ज्यादातर। एक और बात दोस्तों मैं बताना चाहूंगा, जैसे कि कई लोग क्या करते हैं, साउंड यहां से चूज करने में और साउंड, अ, साउंड से चूज करने में, या फिर कई लोग यहां अपर वन से चूज करते हैं, तो इन तीनों में लोगों को डिफरेंस नहीं पता चलता है। बहुत सारे मेरे दोस्त मुझसे सवाल पूछते हैं कि परफॉर्मेंस में साउंड, अ, सिलेक्ट करते हैं तो उसमें क्या डिफरेंस है, यहां से सिलेक्ट करते हैं साउंड से क्या डिफरेंस है, अपर वन से करते हैं क्या डिफरेंस है। तो इसके ऊपर भी मैं एक अलग ट्यूटोरियल बना दूंगा। तो फिलहाल कंफ्यूज नहीं होना, अगर आप यहां से साउंड सिलेक्ट करना चाहते हो यहां से कर सकते हो, यहां से करना चाहते हो यहां से, और यहां से करना चाहते हो यहां से, कहीं से भी आप साउंड सिलेक्ट कर सकते हो। तो अब बढ़ते हैं कुछ और नेक्स्ट my setting के कुछ एडवांस लेवल्स पे। जैसे इतना ही नहीं, आप अपना पैड भी सेव कर सकते हो। जैसे कि हमारे पास चार पैड्स होते हैं जो कि सभी पीए सीरीज कीबोर्ड में होते हैं।
तो आप अपने पैड्स भी सेव कर सकते हो उसमें। तो देखिए दोस्तों, पैड्स में हम पैसे पहले जाएंगे कैसे। पैड्स में मैंने दबाया शिफ्ट एंड देन ये पैड वन टू थ्री में से कोई भी दबाओगे देन ये चीज आ जाएगा हमारे पास मेन्यू। एग्जिट क्या एक बार फिर से बता रहा हूं, शिफ्ट प्लस कोई भी दबाते हो, चाहे टू दबाते हो थ्री दबाते हो, ये वाली चीज आ जाएगी। अब देखिए यहां पे मैं क्या करता हूं, यहां पे मेरे पास परकजन फिंगर स्लैप है, ये चीज स्नैप। तो यहां पे मैं क्या करता हूं, यहां पे मैं कुछ और अपना रखता हूं, मैं रिवर्स सिंबल रखता हूं। तो ये चीज मैं रखना चाहता हूं, मैंने एग्जिट किया, वापिस से इसको सिलेक्ट करके एग्जिट एंड देन ये चीज। अब मैंने इसको यहां से भी एग्जिट कर दूंगा और फिर से दबाऊंगा my setting button. तो यहां पे अगर फिर से आप इसे ओके कर दोगे तो यहां पे अगर आप देखोगे इसे पैड वो सिलेक्ट हो गया होगा रिवर्स सिंबल। तो अब ये क्या है कि जब आप अपना कीबोर्ड ऑफ करके ऑन करोगे तब भी वो इरेज नहीं होगा, तब भी वो वहीं पे ही रहेगा। तो इसी तरीके से आप अपने चारों के चारों पैड सेट कर सकते हो, वॉल्यूम सेट कर सकते हो, बाकी जो इफेक्ट्स वगैरह देना है वो चीज सारी ही चीजें my setting में होंगी। इसके अलावा देखो आप दोस्तों क्या कर सकते हो, इंट्रो एंड वेरिएशन, ये भी आप चाहते हो कि आपको स्टार्ट करने से स्टार्ट करते वक्त आ, सबसे पहले आपको क्या दिखे। आप यहां से सबसे पहले अगर आपके कहीं पे परफॉर्मेंस है तो आप ये चीज सब कुछ सिलेक्ट करके लेके जा सकते हो। जैसे कि इंट्रो वन यूज करना है आपको, उसके बाद वेरिएशन टू पे आना है, उसके बाद इंट्रो सिलेक्ट कर ली, वेरिएशन सिलेक्ट कर लिया, ऑटोफिल ऑन होना चाहिए, ऑफ होना चाहिए, इवन कि सिंक स्टार्ट, अगर आप अपना कीबोर्ड ऑफ करोगे या फिर ऑन करोगे, अगर आप सिंक स्टार्ट देखोगे तो वैसा ही होगा, ये सारा सेटअप आपको वैसा ही मिलेगा स्टार्टअप स्क्रीन में ये चीज। तो इंट्रो, वेरिएशन, सिंक स्टार्ट, ये सारी चीजें। तो अब लास्ट जो पॉइंट है दोस्तों वो ये पॉइंट है कि अब जैसे कि my setting button में आप अपने टोन को किस तरीके से सेव करना चाहते हो, यानी कि स्प्लिट करके सेव करना चाहते हो या विदाउट स्प्लिट। जैसे कि जो मैं जनरली अपना करता हूं, मैं विदाउट स्प्लिट करता हूं मुझे, क्योंकि पूरे कीबोर्ड में मुझे पियानो ही चाहिए। अगर आप देखोगे मेरे पूरे कीबोर्ड में पियानो है, लेकिन ये हमारी चॉइस होती है। अगर आप इसको विदाउट स्प्लिट अकॉम्प और स्प्लिट ऑफ करके सेव करोगे देन क्या होगा, ये वैसा ही आपको दिखाएगा। अगर आप इन दोनों फंक्शंस को ऑन करके वो करते हो, इसको सेव करते हो, देन वो आपको ऑन ही दिखाएगा। ये बैकिंग दे रहा है, ये देखिए ये बैकिंग देगा। मेरे बैकिंग में भी पियानो सिलेक्ट है इसलिए पियानो की आवाज आ रही है। फिलहाल अगर हम इसे चेंज करें तो ये यहां से मैंने चेंज किया तो अब ये पैड्स का साउंड आ गया। तो मेरा राइट हैंड में क्या है पियानो, लेफ्ट हैंड में पैड्स।
ये चीज। तो ये था दोस्तों my setting के बारे में। तो बहुत लोग इसे जानते नहीं है कि इसे किस तरीके से यूज करना है। होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आप क्या कर सकते हो दोस्तों, अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स करके देख सकते हो my setting के साथ। और अगर फिर भी कोई दिक्कत आए then your comments are welcome, please मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। और जरूर चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you so much.